Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.
डिम्पी की चिता पर रोटियां सेकने वालों को कब देंगे कान्हाजी सजा? नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूं। आज बहुत ही दिल दुखाने वाले सीन थे। मैं एक बात तो जरूर कहूंगी अपने पर्सपेक्टिव से, आपके ऊपर क्या बीती नहीं बीती वो तो आप बताएंगे ही कमेंट्स करके, मगर ऑडियंस को डिम्पी की डेथ पे रोना इतना नहीं आया होगा जितना उनको अंश की इस हालत पे रोना आया होगा, जितना उनको टीटू की इस हालत पे रोना आया होगा। क्योंकि डिम्पी की इन गलतियों का जो भी सिला है वो इन दोनों को मिला है, मगर उनका क्या जो अभी भी डिम्पी की चिता पे रोटियां सेक रहे हैं। ये डॉली, पाखी, तोशु, ये आज भी लगे हुए हैं डिम्पी की इस मौत का फायदा उठाने में। उनका हिसाब कब? चलिए इस पे चर्चा करते हैं बड़े ही दुखी दिल से, और ये निवेदन करूंगी आप सबसे कि हमारा चैनल Hungry Spirits अगर आपको पसंद आता है तो जरूर subscribe कीजिए, बेल आइकॉन भी दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। धारावाहिक में जिस तरह का मोड़ अब आया है, इस मोड़ में बड़े बड़े सीधे हो जाते हैं। किसी अपने की मौत हो जाना, किसी अपने का अपने से दूर चले जाना, बड़े बड़े लोगों को अपने कर्मा याद आ जाते हैं कि मुझे सजा मिल रही है, मगर बा को तो याद ही नहीं आते हैं। बा को ये लगता है कि पता नहीं कौन से कर्मों की सजा मिल रही है, सामने कर्म कर रहे हैं बुरे मगर समझ में नहीं आ रहा। तो जब तक इनको इनके कर्मों का जो हिसाब किताब मिल रहा है वो समझ में नहीं आता, तब तक इनको इनके कर्मों की सजा नहीं मिल रही, यही मान के चलना पड़ेगा। तो यहां बा का तो जो है सो है, बा तो कभी उसको समझ में आता है कभी नहीं आता है, मगर ये डॉली, पाखी और तोशु का क्या, जिन्होंने आज ये दिखा दिया कि ये सच में इंसान नहीं है, इनके करेक्टर में इंसानियत शब्द को उड़ा ही दिया गया है। ये आज भी बिना किसी बात पे आध्या पे एलिगेशन लगा रहे हैं, और आज भी डिम्पी की अभी चिता ठंडी भी नहीं हुई होगी तो इन्होंने पुलिस बुला ली। आज भी जो episode में हमने देखा है, जिस तरह से तोशु पाखी और डॉली को बता रहा था, उसकी आंखों में 1% भी किसी के लिए दया दिखाई नहीं दे रही थी, जो हमें अनुपमा के टाइम पे थोड़ा तोशु दिखाई दिया था कि मां के प्रति कंसर्न है। आज तोशु वो भी नहीं दिखाई दिया। आज तोशु सिर्फ मतलब प्रस्त दिखाई दिया, जिसके सामने कोई मरा हुआ पड़ा है तो पड़ा रहे, मेरा काम क्या है वो मुझे करना चाहिए।
डॉली पाखी जो खुद वहां पे जाके, डॉली खुद जो बड़ी है, बा के बाद डॉली ही आती है ना, अनुपमा के साथ साथ डॉली भी उतनी ही बड़ी है, वो खुद जाके डिम्पी का ख्याल हॉस्पिटल में रख सकती है, मगर उसको चिढ़ मच रही है कि ये आद्या के साथ क्यों है। बड़ा अजीब लगता है ऐसे लोगों का ये सोचना कि वो 13 साल की बच्ची इनकी सबसे बड़ी दुश्मन बन गई। आद्या के साथ जो भी कुछ हो रहा है उसको वो नाटक कह रही है। तो जब ये सब हम देखते हैं एक 13 साल की इनोसेंट बच्ची के साथ ये जो ऐसे पाप कर रही हैं डॉली, पाखी, तोशु, तो इनका हिसाब कहां होगा? इनको कब कान्हा जी ये वाला जो है कर्मों का हिसाब देंगे? क्योंकि जब तक ये नहीं होता तो किसी का भी इंसानियत पे विश्वास नहीं होगा। हमेशा यही लगेगा कि करो और जाओ, करो कर्म करो और अगला खड्डा खोदो। तो ये सब क्या है? इसी पर सबसे ज्यादा ध्यान देना जरूरी है। अगर जिंदगी में, लोगों की जिंदगी में, जो ऑडियंस है उनकी जिंदगी में पॉजिटिविटी लानी है, इन लोगों को इनके कर्मों की सजा ऐसे मिलनी चाहिए जो कान्हा जी देंगे। मैं मान के चलती हूं, क्योंकि भगवान के घर देर है अंधेर नहीं, ये भी मान के चलती हूं, ऐसी सजा देंगे कि इनको रियलाइजेशन हो। जब तक रियलाइजेशन नहीं होती है तब तक सजा सजा ही नहीं होती है। अब तक जितनी भी इनको सजाएं मिली है, इन्होंने ये नहीं कहा कि हमारे कारण मिली है, इन्होंने ये कहा कभी मम्मी के कारण, कभी पापा के कारण, कभी इसके कारण, कभी उसके कारण। आज भी तोशु दिमाग में वो धक्का लेके बैठा है जो मम्मी ने आशा भवन से बाहर निकाला था तोशु पाखी को। आज भी पाखी मम्मी के खिलाफ बोल रही है, आद्या के खिलाफ बोल रही है, अंदर जलन और पता नहीं कितनी कितनी नेगेटिविटी लेके बैठी है, अंदर 1% भी पॉजिटिविटी नहीं है। रही सही कसर जो है डॉली ने निकाल दी है। मुझे याद भी नहीं है कि डॉली ने जो है अनुपमा के साथ कब ऐसे व्यवहार किया होगा। जितना हमने डॉली को देखा है, डॉली हमेशा अनुपमा के सपोर्ट में रही है, अपने भाई और अपनी बा के खिलाफ रही है। सिर्फ एक बात की डॉली की बेटी मीनू को अनुपमा ने सपोर्ट किया, वो इतनी घातक हो गई कि डॉली को किसी के मरने का भी गम नहीं है। मरने के टाइम पे वो ये सोच रही है कि कैसे मैं आद्या को फंसाऊं। कितना झूठ बोल बोल के खुद डॉली को पता है, क्योंकि इंसान खुद जानता है कि मैं कितना बड़ा झूठा हूं। तो ये जब कर्म ये लोग कर रहे हैं तो इनका हिसाब हो कहां पे रहा है? क्योंकि जो हिसाब हो रहा है उससे तो उनको कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, वो तो उससे ज्यादा करते जा रहे हैं।
तो ये सब दिखा के हमारा मन विचलित होना बहुत जायज है, क्योंकि हम लोग इंसान हैं और हम इंसानों का ही धारावाहिक देखना पसंद करते हैं, मगर ये सब इंसान दिखाई नहीं दे रहे हैं। I am very sorry to say, जो आज मैंने डॉली पाखी का विंडो वाला सीन देखा, वो सीन मुझे सच में लगा कि अभी भी ये लोग डिम्पी के इस मौत का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये जो आंसू गिरगिट वाले बहा रहे हैं, मगरमच्छ वाले आंसू, वो सिर्फ आंसू दिखाने के लिए है, या फिर इसलिए वो आंसू है कि हमारी एक वैम्प चली गई, हमारा एक हथियार चला गया जिसको डॉली यूज कर रही थी बार बार अनुपमा को टॉर्चर करने के लिए। ये आंसू उसके लिए है। पाखी तो महामूर्ख है ही, शुरू से यही करती आई है, आगे भी करेगी। तो ये पूरा का पूरा चंक अगर हम लेके चले तो एक ही चीज मेरे दिमाग में आई जो मैंने अपने वीडियो में आपके साथ शेयर की है कि ये तोशु, पाखी और डॉली और कुछ हद तक बाबी, ये सिर्फ डिम्पी की चिता पे रोटियां सेक रहे हैं। आज बा को अपना घर याद आ रहा है, कृष्ण कुंज जो भी नाम है वो याद आ रहा है, तब कहां था? तो ये सारी चीजें बहुत ज्यादा जो है इनकी तरफ जाती है और कान्हा जी से प्रे करने को मन करता है कि इनको इसी धारावाहिक में सजा दे, नहीं तो फिर मार के किसी को कोई सजा नहीं होती है, उसके लिए तो सजा है ही नहीं। डिम्पी के लिए क्या सजा, वो तो मर गई, सजा तो टीटू और अंश के लिए है, अनुपमा के लिए है। तो ये सजा इन लोगों को नहीं मिलनी चाहिए, इनको सजा मिलनी चाहिए ताकि इनको रियलाइजेशन हो, ताकि लोगों को पता चले कि बुरे कर्मों की सजा ये होती है। क्या कहना है आपका, क्योंकि मैंने तो बहुत कुछ कह दिया है, आप भी बताइएगा comment करके। देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.